तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel gardening care tips में। तो दोस्तों आज है संडे, तो संडे के दिन आपको मैं पूरी Nursery दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि आने वाले दिनों में सर्दी में कौन-कौन से पौधे हैं जो Nursery में तैयार हो रहे हैं और जो सीजनल फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जो विंटर के, वो किस रेट में जो हैं वो हम Nursery में दे रहे हैं। तो ये हमारे माली हैं, तो दोस्तों ये शिफ्टिंग कर रहे हैं कुछ प्लांट्स की, कुछ पौधे हैं जो ये जो पीछे लेकर जा रहे हैं और दोस्तों जो Winter flowering plants हैं उन्हें वो आगे लेकर आ रहे हैं। और दोस्तों आगे रखने का कारण यही है क्योंकि अभी सर्दी स्टार्ट होने वाली है और दोस्तों दिवाली से पहले हर कोई अपने घर में फूलों के पौधे लगाता है। तो मैं आपको भी बताना चाहता हूं कि अगर आप भी अपने घर में फूलों वाले पौधे लगाना चाहते हैं तो विंटर के जितने भी सीजनल फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो अभी आपको Nursery से मिल जाएंगे, वो अभी आप Purchase कर सकते हैं। बीस से पच्चीस रुपये में पौधा आपको मिल जाएगा। और साथ में दोस्तों जैसे पॉइंटसेटिया, कैलेंचो, जरबेरा, ये सभी जो पौधे हैं इन्हें भी आप अपने अपने घर में लगा सकते हैं। और जितने भी आपके परमानेंट प्लांट हैं जो आपके बाहर डायरेक्ट धूप में पड़े हैं, तो दोस्तों अभी सर्दी स्टार्ट होगी तो उनकी पत्तियां गिरने का जो रीज़न होता है वो यही होता है कि सर्दी के कारण जो उनकी पत्तियां वो गिरना स्टार्ट हो जाती हैं। तो अभी आप हल्का सा उन्हें इंडोर अंदर कर लें। दोस्तों बिल्कुल भी इंडोर नहीं रखना आपने, कहने का मतलब कि आप किसी छत के नीचे, शेड के नीचे उन्हें रख लें, क्योंकि डायरेक्ट अगर कोहरा पड़ेगा, ठंड पड़ेगी तो आपके पौधे ख़राब हो सकते हैं। तो यही काम अभी Nursery में हो रहा है। कुछ पौधों को जो है वो ग्रीन नेट के नीचे रखा जा रहा है और कुछ पौधों को बाहर निकाला जा रहा है। तो कौन-कौन से पौधों की आपने किस किस तरीके से केयर करनी है, वैसे तो मैं सर्दी आने से पहले ही वीडियो बना दूंगा, आप अच्छे से वो वीडियो ज़रूर देखना और अपने पौधों की अच्छे से केयर करना। तो उससे पहले दोस्तों मैं दिखा देता हूँ कि ये डेलिया है और डेलिया भी आपको मिलेगा पच्चीस से तीस रुपये की रेंज में, यही साइज़ का डेलिया मिलेगा जो आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। और आगे पटूनिया की बात कर लेता हूँ तो पटूनिया भी आपको मिल जाएगा सिर्फ पच्चीस रुपये में। तो पटूनिया में कलर भी आपको काफ़ी मिल जाएंगे, तो पटूनिया भी अभी Purchase कर सकते हैं। अभी आपको थोड़ा हल्का लग रहा होगा देखने में पटूनिया, तो धीरे धीरे ये अभी ग्रोथ कर रहा है तो अच्छे से बढ़ जाएगा। तो ये मैरीगोल्ड है, मैरीगोल्ड हमारे पास तैयार हो चुका है, फूल पर भी आ चुका है। ये मैरीगोल्ड के छोटे पौधे हैं जो आपको सिर्फ पंद्रह रुपये में मिल जाएंगे। तो दोस्तों मैरीगोल्ड मैं आपको दिखा देता हूँ जो मेरे पास फूल में भी आ चुका है, आप देखिए। तो ये पौधा आपको मिलेगा सिर्फ बीस रुपये में। तो मैरीगोल्ड ये अफ्रीकन मैरीगोल्ड है जो सिंजेंटा का आता है। मैं आपको दिखा रहा था कि किस तरीके से बीज लगाने हैं, वीडियो बनाई है प्रॉपर, वो आप देख सकते हैं केयर के ऊपर। अगर आप ये पौधा Purchase करना चाहते हैं तो Nursery में आपको हर किसी Nursery में, आपके आसपास Nursery में भी मैरीगोल्ड जरूर मिल जाएगा, तो आप Purchase कर सकते हैं। और दिवाली से पहले अगर आपके घर में गेंदे के फूल होंगे तो आपको पॉजिटिविटी मिलेगी। तो ये मैरीगोल्ड प्रॉपर तैयार हो चुका, आप देख सकते हैं जी, इसके ऊपर वर्ड्स आने लगी हैं। और साथ में मैं आपको बिगोनिया और जो ये मेरे पास डायंथस है वो भी दिखा देता हूँ। बिगोनिया और डायंथस की भी ग्रोथ बहुत अच्छे से हो रही है, वो भी चलना स्टार्ट हो चुके हैं। तो कलेंचू देखिए, ये कटिंग से कलेंचू लगाया था, तो अगर आप कलेंचू लेना चाहते हैं तो ये आपको सिर्फ पचास रुपये में कलेंचू के जो पौधे हैं वो मिल जाएंगे।
इनकी ग्रोथ जो है वो अभी हो रही है। तो काफ़ी लोगों ने Nursery से पहले कलेंचू के पौधे लिए भी थे, लेकिन वो अच्छे से चले नहीं हैं। तो मैंने बोला था कि कटिंग ज़रूर लगा लेना, और जिन्होंने कटिंग लगाई होगी उनकी कटिंग अच्छे से ग्रो हो गई होगी। तो ये डायंथस है दोस्तों, डायंथस के ऊपर मैंने जो है फर्टिलाइज़र दे दिए हैं, इनकी ग्रोथ भी अभी होना स्टार्ट हो चुकी है और जल्दी ये बुशी हो जाएंगे। तो वो भी एक अपडेट मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँगा। तो अभी मैं आपको थोड़े से अपने इंडोर के प्लांट्स दिखा देता हूँ। जी देखिए, ये हमारे इंडोर प्लांट्स हैं। तो इनके नेम रेट वो भी मैं किसी और जो है वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। तो आज मैं आपको सिर्फ जो अभी विंटर में आप जो प्लांट्स लगा सकते हैं, जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले सकते हैं, वही आपको बताऊंगा। और मैंने पहले काफ़ी ज़्यादा Nursery Tour के ऊपर वीडियोस बनाई हैं, उनमें मैंने रेट भी बताए हैं आपको, वो आप देख भी सकते हैं। तो चलिए आपको मैं फाइकस माइकलम का रेट जरूर बता देता हूँ जी, आपको एक सौ बीस रुपये में पड़ेगा। और क्रोटन का भी बता देता हूँ जी, आपको वन फिफ्टी में पड़ेगा एट इंच के पॉटों में। पेंडस आपको पड़ेगा वन फिफ्टी का और रेड ड्रेसिना पड़ेगा सिर्फ पचास रुपये का। और दोस्तों जरबेरा आपको मिलेगा वन फिफ्टी का। साथ में अगर फर्न लेना चाहते हैं तो फर्न आपको मिल जाएगी सिर्फ सिक्सटी में, और पान की बेल भी आपको मिल जाएगी वन फिफ्टी में। अगर छोटी सी पौधा लेना चाहते हैं, पान की बेल छोटी सी लेना चाहते हैं, तो वो सिर्फ आपको पचास रुपये में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों साइप्रस की बात कर लेता हूँ। तो साइप्रस आपको टू फिफ्टी का और क्रोटन ये जो आप देख रहे हैं स्प्रिंग क्रोटन ये आपको हंड्रेड का मिलेगा। तो चलिए साथ में जेड प्लांट दिखा देता हूँ। तो दोस्तों दिवाली के समय इस पौधे को आप अपने घर में ज़रूर लगाएं, क्योंकि ये जो घर में लगाया पौधा काफ़ी शुभ माना जाता है। तो ये आपको पचास से लेकर one fifty, two hundred, three hundred तक मिल जाएंगे। तो चलिए दोबारा से Winter flowering plants की बात करते हैं। जी हमने छोटे छोटे कैलेंडुला के पौधे जो आप देख रहे हैं इनकी केयर कर रहे हैं। दोस्तों ने बीज से ग्रो किया था, तो किस तरीके से बीज से ग्रो करना है प्रॉपर एक वीडियो बना रखी है, वो जल्दी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ में आप देखिए कि किस तरीके से जो मैरीगोल्ड हैं वो भी हमने दोबारा से फिर ग्रो कर लिए हैं, और जो डायंथस है डायंथस भी निकलना स्टार्ट हो चुका है। तो प्रॉपर एक वीडियो मैं आपके साथ इनके ऊपर जरूर शेयर करूँगा। तो ये देखिए ये मैरीगोल्ड ऑरेंज, इसके ऊपर भी जो फूल हैं वो आना स्टार्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैरीगोल्ड एक तरफ तो हमारे पास फूल दे रहा है, दूसरी तरफ हमने पॉलीथीन में लगा रखा है और तीसरी तरफ बीज भी लगा रखे हैं। तो दोस्तों गुलदाउदी का भी बिल्कुल सही समय है, आप गुलदाउदी को अभी Nursery से Purchase कर सकते हैं। पच्चीस से तीस रुपये में एक पौधा मिल जाएगा। और दोस्तों एक पौधे में आप दो दो तीन तीन पौधे लगाकर अपने घर को फूलों से भर सकते हैं। तो दोस्तों ये कैलेंडुला जिसे गुलसर्फी भी बोला जाता है, तो दोस्तों कैलेंडुला आपको मिल जाएगा अभी बीस रुपये में। तो कैलेंडुला के ऊपर भी जल्दी फूल आना स्टार्ट हो जाएगा। अभी थोड़ा सा पौधा जो है वो हल्का है, लेकिन धीरे धीरे जैसे हमने इसे फर्टिलाइज़र दे रखा है तो अच्छी ग्रोथ करेगा और दोस्तों हरा भरा हो जाएगा। तो डायंथस भी है, डॉग फ्लावर भी है, और दोस्तों जितने भी ये सीजनल फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, जैसे केल देख सकते हैं आप, केल की भी ग्रोथ अभी जो है वो होना स्टार्ट हो चुकी है। तो केल को भी अभी आप लगा सकते हैं। ये ऑर्नामेंटल केल होता है दोस्तों, जो गोभी की तरह होता है, काफ़ी अच्छे फूल आते हैं इसे। तो चलिए दोस्तों आगे मैं आपको कुछ इम्पेशंस के पौधे दिखा देता हूँ। जी देखिए, ये हमने बीज से ग्रो किए थे, तो बहुत अच्छी जो इनकी ग्रोथ हो रही है अभी। और दोस्तों कुछ पौधे जो मेरे ख़राब भी हो गए हैं, हो जाते हैं, अगर आपने हंड्रेड पौधे लगाए तो हंड्रेड में दस बीस पौधे तो ख़राब हो ही जाते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसा होता है, Nursery में ऐसा होता है, केयर करते हैं लेकिन फिर भी दो चार पौधे ख़राब हो जाते हैं। इसमें आपको कलर काफ़ी मिल जाएंगे। अगर आप ये पौधा लेना चाहते तो सिर्फ पचास रुपये में आपको ये जो पौधा है वो मिल जाएगा और इसे आप कटिंग से भी सर्दी के टाइम अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे मैं आपको कुछ और है, जैसे कि डॉग फ्लावर और साथ में पटूनिया, केल, ये सभी जो पौधे ये हमारे पास पड़े हैं ये आपको मिल जाएंगे। और अभी अगर आप सीजनल फ्लावरिंग प्लांट्स Nursery से Purchase करना चाहते हैं तो सिर्फ बीस पच्चीस रुपये में आपको टोटली मिल जाएंगे। और दिवाली के पहले आप इन्हें अपने घर में ज़रूर लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा इनसे फूल ले सकते हैं। ये दोस्तों पनीरिया जो वाइट मैरीगोल्ड है और साथ में जो गजीनिया है, गजीनिया देसी वाला, तो गजीनिया आपको सिर्फ दो रुपये में ये पौध मिल जाएगी। और वाशिंगटोनिया आप अपने घर के बाहर लगा सकते हैं, जैसे आपने कोई गार्डन तैयार किया है वहाँ पे दो तीन पौधे लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों साथ में आपको मैं हार श्रृंगार का जो हमारा जो पेड़ है वो दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इस पेड़ के ऊपर हज़ारों फूल आ चुके हैं और अभी भी जो हैं हज़ारों फूल खिलने वाले हैं, आप कलियाँ देख सकते हैं। पूरा फूलों से भरा हुआ पेड़ है और इसे नाइट जैस्मिन भी बोला जाता है। आपको नीचे दिखा देता हूँ, देखिए कितने ज़्यादा फूल हैं जो नीचे गिरे हुए हैं। तो आप इसे गमले में लगा सकते हैं, ये एक मेडिसिन प्लांट है और इसे इसके जो फूल हैं वो बहुत काम आते हैं। तो दोस्तों इसकी केयर कैसे करनी है मैं एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा गमले में लगे हुए पौधे की, आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, तो वीडियो को आप जरूर देखना। और दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं चाइना पाम, ये देसी वाला चाइना पाम है, ये आपको सिर्फ पचास रुपये में हमारे पास मिल जाएगा। तो ये हमारे इंडोर प्लांट्स हैं, इनके रेट मैंने पहले आपको बता चुका हूँ, इनके नेम भी बता चुका हूँ, हर एक वीडियो में आपके साथ शेयर करता हूँ। और ये मनी प्लांट है जिसके वेग लीव्स होते हैं, बड़े बड़े पत्तियों वाला ये मनी प्लांट है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से लास्ट में यही बता देता हूँ कि दोस्तों एक और वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगा जल्द ही, जिसमें आपको प्रॉपर परमानेंट प्लांट्स के नेम रेट वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप हमारी Nursery में विजिट करना चाहते हैं तो Nursery का एड्रेस मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और आपको प्लांट्स जो हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा सस्ते हमारे पास मिल जाएंगे। और जितने भी Winter flowering plants आप Purchase करना चाहते हैं वो भी आपको हमारे पास मिल जाएंगे। जो फाइकस कैस्ट्रीना है दोस्तों, ये आपको मिलेगा सिर्फ वन फिफ्टी में। अगर आप हमारे पास वीडियो देख कर आते हैं तो आपको वन थर्टी में भी दे देंगे ये वाला पौधा। और पेटूनिया आप देख सकते हैं, पेटूनिया हमारे पास तैयार है, काफ़ी कलर में है, तो पेटूनिया को भी आप Purchase कर सकते हैं। तो दोस्तों और काफ़ी ज़्यादा प्लांट्स थे हमारे पास जो अभी इस वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर नहीं किए, Winter flowering plants भी और इसके अलावा परमानेंट प्लांट्स भी, जैसे एंडेनियम, क्लेंचू, पॉइंसेटिया, दोस्तों जरवेरा, काफ़ी प्लांट्स रह चुके हैं। तो किसी और वीडियो में आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye, take care, happy gardening.